इसका पर स्कूप 35 ग्राम का है, यहां पर दिखा है को फोरो ला दोंगों फिर से, तो अभी चलिए इसको हम लोग स्कूप का साइज टेस्ट कर लेते हैं, यह बन मशीन की on, यह आगे 0 पर, ठीक है, and स्कूप, साइज 1 स्कूप लिखा है, तो हम लोग हीपिंग, पीपिंग क पूरा भरा हुआ है, लेवल स्कूप, इसको हम लोग डालते हैं, अपने शेगर के अंदर, एग गाइस, तो वाट्स अप, कैसे हो आप सब लोग, और आज मंगलवार का दिन है, और मंगलवार का दिन हम लोग लाते हैं, अपने टेस्टिंग, तूजदे की वीडियो, तो आज इस वीडियो हम लोग टेस्ट करने वाले हैं, साइट्रॉन निट्रिशन का एडवांस वेड प्रोटीन, अब इसके बारे में जो भी डिटेल चाहिए, आपको कंपनिंग बारे में कौन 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 से प्रोटक्स आते हैं, कहां कि कंपनी हैं, कैसी कंपनी हैं, जल्दे शुरूद करते हैं अपने इस वीडियो की और करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग, आप लोग सब्सक्राइब कर लिजिए, और नीचे कॉमन कर दिजिए कि कैसी लिग अपलोग ये लेग वीडियो, तो देखिए, सबसे पहले इसकी पैकिंग के बारे में, मैंने अप एक ट्रेडमार्क टाइप का है, वसा छपाओ मिल जागा, तो हम लोग इसको खोलते हैं, और काफी अच्छी क्वालिटी की जो भी टेपिंग है या पॉलेथिन है, तो यहां से फढ़ गया है, और यहां से खोल गया है, और यहां पे अगर आप लोग देख सकते हो, क्या द यहां पे आप लोग देख सकते हो, यह जो इसका अंदरा लेबल है, काफी अलग है, इसकी में फोटो दाल दूँगा, क्योंकि दिखेगा तो है नहीं आप लोग यहां पे कुछ बार कोड्स दिए गया है, जिसको स्कैन करके आप लोग यह चीज कनफर्म करते हैं, यहां ज यहां पर क्लेरल लिखा हुआ है, जो सील है वोगोत ही ज्यादा मोटी है, तो इसको हम लोग खोलने के लिए हथियार निकalten है, तो यह रहा हना हथियार और अभी इसकी सील को हम लोग फारते हैं, यह इसकी स्कीषी फटगे ही काफी मजबूत आन काफी अच्छी सील है, दी कि यह सब जो चीज़ है ना सील हो गई जो डखन के उपर लेबल हो गया जो टेप हो गया यह प्रीमियम नस दिखाती है ब्रैंड की यार इसमेल बहुत जबर्दस तारी इसकी अब इसके इंतर मुझे स्कूप दूढ़ने की जो मशक्कत हो करने पड़ेगी तो चले मैं स्कू आज पर अजल स्कूप के पर कोई ब्रैंडिंग नहीं की लिए है कर दे तो बहुत का अगया है थिए चुप नहीं किये श्कूप स्कूप का है यहां सभी इन दिखका फोला जो तहीं चलिए चलिए सब्सक्रम स्कूप का साइज कर लेते हैं यह जा आगे जीनो पर ठीक है स्कूप साइज वन स्कूप लिखा है तो हम लोग हीपिंग पीपिंग कुछ नहीं लेंगे तो यह मैंने एक फुल स्कूप ले लिया है पूरा भरा हुआ है लेवल स्कूप एन इसको डालते हैं अपने शेकर के अंदर यहां पर देखते हो कि 38 ग्राम के आसपास आया है और य इसके जो मिक्सिबिल्टी उसको हम लोग देख लेते हैं ओके मैं इसको 10-15 स्कूप लिए शेक किया है और इसकी मिक्सिबिल्टी भी मुझे अच्छी लग रही है जी हां मिक्सिबिल्टी बहुत ही जबरदस्त है और किसी प्रकार के कोई भी लंस इसमें देखने को नहीं म मेठा है लेकिन थोड़ी-थोड़ी जो कॉफी होते है उसका फ्लिवर आ रहे तो वह चीज अच्छी लेगे लेकिन थोड़ा सा जो मीठा पनाव बहुत मुझे जाधा लग रहा है हाला कि टेस्स अब्लेक्टिव है लेकिन आप लोग को इसका टेस्ट मैं कहूंगा तो ये प्रोटीन ओवर आल मुझे तो काफी अच्छा लगा इसकी जो पैकेजिंग है वहां से लेकिके इसकी मिक्सिबिल्टी का टेस्ट हर एक चीज में बहुत ही जबर्दस लगी साथे साथ पर्टिकुलर प्रोड़क्ट के साथ आप लोग उनकी ऑफिशल साइट पर ज कैसे हैं हर एक चीज जनकरी आप लोगो ऊपर जो लिंक मैंने दिया था इससे पहले वहां पर जागा पूदेख लीजिए का इससे क्या होता है कि आप लोग कोई असानी एड आया तो आप लोगो पता रहे कि यह ब्रैंड कहां कहा है कैसा है एंड कौन इसके प्रोड़क्त कर देख बुल्णाल में यह जबाहा है कि यह टोड़क्त बशक्त लेका कर दो